हे दोस्तों, SreeparnaSree चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की जो वीडियो है ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। चाहे आप एक लड़का हो या फिर लड़की हो, चाहे आप मैरिड हो या अनमैरिड हो, हर एक के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगी ऐसी कौन सी पांच बातें जो आपको अपने पार्टनर को कतई नहीं बताना चाहिए, कभी भी नहीं बताना चाहिए। और अगर आप बता देते हो तो आपको बहुत ही ज़्यादा पछताना पड़ सकता है, ठीक है। तो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है आप समझ ही सकते हो, तो ज़रा ध्यान से वीडियो को फुल वॉच कर लीजिए, जो भी मैं कह रही हूँ अच्छे से समझ लीजिए, तो इसमें आपका ही फ़ायदा है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल में नहीं हो तो अभी सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकॉन दबा लीजिए, ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों पहला जो पॉइंट है ये है, देखो जब आप किसी के साथ भी प्यार में आते हो तो ऐसा नहीं होता है कि वही आपका फर्स्ट लव है। उससे पहले हो सकता है कि आपका और किसी के साथ प्यार रहा हो, ठीक है, या फिर हो सकता है आपके इससे पहले दो तीन जन के साथ भी प्यार रहा हो। लेकिन आप एक चीज़ याद रखना, जो आपके पास्ट है वो चीज़ मर गया है। आप सोचना वो चीज़ मर गया है, मर के वो भूत बन गया है, ठीक है, वो अब कभी भी वापस नहीं आने वाला है। जिसे हम बोलते हैं ना भूतकाल, तो आप समझ लीजिए कि वो एकदम से भूत बन गया है, मर के भूत हो गया है, ठीक है। तो उसको आपको वापस नहीं लाना है। आप क्या करते हो, प्यार में पड़ते ही आप अपने एक्स के रामायण जो है ना अपने पार्टनर को बोलते रहते हो, तो ये आपकी सबसे बड़ी कुल्हाड़ी होता है जो आप अपने पैर पे मारते हो। आपको कभी भी अपने पार्टनर को अपने एक्स के बारे में सारी ये जो रामायण गाथा बताते रहते हो ना कि मेरा फलाना एक्स था, उसके साथ ये हुआ था, वो हुआ था, ऐसा हुआ था, वैसा हुआ था, तो ये चीज़ आप मत बताओ। ये आप बहुत बड़ी गलती करते हो, ठीक है। आप बहुत से कारण की वजह से बता सकते हो। आप ऐसा सोच सकते हो कि हम दोनों के बीच ना सब कुछ क्लियर होना चाहिए, हमारी जो पिछले दिन की बात है उसको हमें छुपाना नहीं चाहिए, तो ऐसे कुछ बात नहीं होता, ये आपके दिमाग की भ्रम होता है। ये चीज़ आप बता के उसको ऐसा सिग्नल देते हो, ऐसा मैसेज देते हो कि मेरा जो है ना दूसरों के साथ relationship रह चुका है और मैं उसको निभा नहीं पाया या फिर निभा नहीं पाई और मैं अभी भी डिज़र्व करता हूँ कि तुम भी मेरे साथ गलत करो। तो यही सारी चीज़ें इनडायरेक्टली होता रहता है जो बिल्कुल साइकोलॉजिकल है, और इस चीज़ का आपको भनक तक नहीं लगता। आप सोचते हो मैं तो बड़ा अच्छा काम कर लिया है ना, एक्स के बारे में बता के मैंने एकदम से तीर मार लिया, तो ये आप बहुत गलत करते हो, ऐसा आप मत करो। जैसे आप relationship नया शुरू कर रहे हो सब कुछ नया ही रखो। पिछले वाली पास्ट वाली जो कचरा है, जो सड़ गया है, जो मर गया है, उसको उखाड़ उखाड़ के मत लाओ, उसको उठा के मत लाओ, ठीक है। ये आपकी फर्स्ट पॉइंट है। अब सेकंड पॉइंट में आते हैं। सेकंड जो पॉइंट है ये है दोस्तों, आपके दिल की जो एग्जैक्ट फीलिंग होता है आपके पार्टनर के प्रति, चाहे वो आपका कुछ भी फीलिंग हो सकता है, चाहे आपकी फीलिंग्स ऐसा हो सकता है कि पार्टनर अगर आपको छोड़ के चले जाएंगे तो सच में आप मर ही जाओगे, या फिर अगर पार्टनर आपके साथ नहीं रहेंगे तो आप और किसी के साथ नहीं शादी कर सकते, या फिर कुछ भी कुछ भी आपके मन में हो पार्टनर के प्रति, जो भी एग्जैक्ट फीलिंग है उसको एज it is आप अपने पार्टनर को मत बताओ। और ये हमेशा याद रखना, अगर आप किसी को अपने साथ लाइफ लॉन्ग के लिए चाहते हो रखना तो आपको अपने दिल की फीलिंग्स एग्जैक्टली उसे सारे चीज़ें नहीं बताना होता है। अगर आप किसी को अपने साथ लाइफ टाइम के लिए रखना चाहते हो तो बिल्कुल अपने फीलिंग्स मत बताओ। आप अपने फीलिंग्स के 20 या 30% बता सकते हो, लेकिन 70% तो गलती से भी मत बताओ। और जो इंसान अपने फीलिंग्स के 100% ही बता देते हैं, कोई कोई और भी बड़ा बड़ा के बोलते हैं, मतलब जो फीलिंग्स है उसमें भी और थोड़ा सा ऐड कर देते हैं वो लोग, ठीक है ना, तो 200-300% वो बोल देते हैं अपने फीलिंग्स। तो इससे क्या होता है, पार्टनर की नज़र में बहुत जल्दी आपका वैल्यू गिर जाता है, डाउन हो जाता है और आप दोनों में झगड़ा झमेला लड़ाई फिर Breakup हो जाता है। तो अपनी जो फीलिंग्स है उसको सीक्रेट रखना सीखो, वो बस आपकी ही फीलिंग्स है तो आपके अंदर रखो। सब कुछ पार्टनर को दिखाने वाली चीज़ नहीं होता है, सब कुछ पार्टनर को बताने वाली चीज़ नहीं होता है। तो ये चीज़ आपको मानना ही पड़ेगा। प्यार में कुछ चीज़ें नियम होता है जो आपको मानना ही पड़ता है, नहीं तो आप खुद ही पछताओगे ना। आप अगर मेरे वीडियो सुनोगे भी और आप सोचोगे नहीं हम तो बताएंगे, तो बताओ ना, फिर आपका ही प्रॉब्लम होता है, ठीक है। तो मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर आप मेरी बातें सुनते हो, फॉलो करते हो, इसमें आपका फ़ायदा होगा, क्योंकि मैं हर चीज़ अकॉर्डिंग टू साइकोलॉजी ही बताने की कोशिश करती हूँ। ओके, तो हो गया ये दूसरा पॉइंट। थर्ड नंबर पॉइंट में आ जाता है, अगर आप हमेशा अपने पार्टनर को सच बताते हो तो ये भी आपको नहीं बताना चाहिए। अब देखो कोई कोई मुझे ऐसा कमेंट कर सकते हैं कि मैडम आप झूठ बोलना सिखा रहे हो क्या, हम क्या अपने पार्टनर को झूठ बोले क्या? तो देखो बात ऐसी नहीं है, ठीक है। बात ऐसी है कि अगर आप अपने जो है ना सारी चीज़ें, अपने दिल की फीलिंग्स या फिर आप क्या कर रहे हो नहीं कर रहे हो, क्या सोच रहे हो आगे का चीज़, सारे सब कुछ चीज़ें अगर आप सच सच पार्टनर को बता देते हो तो आप एक खुली किताब की तरह हो जाते हो जिसके बारे में पार्टनर को सब कुछ पता होता है। अब आप खुद ही बताओ, अगर आप एक स्टोरी बुक पढ़ते हो और उसको पूरा पढ़ लेते हो, एकदम सबको कुछ जानने के लिए बचा ही नहीं है, तो आपका इंटरेस्ट क्या रहेगा उस बुक को पढ़ने में? नहीं रहेगा ना, तो आपका इंटरेस्ट घट जाता है। इसी तरह से अगर आप अपने पार्टनर के सामने एक खुली किताब बन जाते हो जिसका सब कुछ उसको पता है, मतलब आप क्या करने वाले हो, क्या कर रहे हो, क्या करोगे, आपके दिमाग में क्या चल रहा है, क्या फ्यूचर गोल है, सारी चीज़ें एज it is सब कुछ उनको सच सच पता है, तो फिर उसका इंटरेस्ट आपके ऊपर से कम हो जाएगा। बस मेरा कहने का यही मतलब है। मैं कुछ ऐसा नहीं बोल रही कि पार्टनर के साथ हमेशा आप झूठ बोलो, हमेशा उसको दगाबाजी करो, नहीं, कुछ भी ऐसी बात नहीं है।
बताने का मतलब यही है, सारी चीज़ें जैसे आप खोल के रख देते हो, सच बता देते हो, तो इससे क्या होता है, आपके ऊपर पार्टनर का इंटरेस्ट कम हो जाएगा। तो यही मेन बात है। तो हमेशा कोशिश करना हर चीज़ सच सच सब कुछ बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप कोई रिपोर्टर नहीं हो कि उसके पास आपको पूरा दिनचर्या का एकदम से रिपोर्ट करना है, ठीक है, या फिर पूरा फ्यूचर गोल का एकदम से रिपोर्ट करना है, ऐसा कुछ भी बात नहीं है। थोड़ा सा खुद को मिस्टीरियस बनाओ, थोड़ा सा खुद को अट्रैक्टिव बनाओ, सब कुछ खोल के बोल दोगे तो एकदम से आप तीस मार खान नहीं बन जाओगे, ठीक है। तो इससे आपका खुद का वैल्यू जो है ना घटता है। तो ये गई आपकी थर्ड पॉइंट। अब फोर्थ पॉइंट में आ जाते हैं। आप अगर अपने पार्टनर को फर्स्ट प्रायोरिटी देते हो तो ये आपकी गलती होता है, ठीक है। और उसके ऊपर और बड़ी गलती है अगर आप ये अपने पार्टनर को बताते हो तो। मतलब एक तो गलती होती है कि आप फर्स्ट प्रायोरिटी देते हो, जो कि आपको देना ही नहीं चाहिए, और दूसरा बड़ी गलती होता है फर्स्ट प्रायोरिटी भी देते हो, उसको बता भी देते हो कि आप ही मेरा सब कुछ हो, आप ही मेरा फर्स्ट प्रायोरिटी हो, आपके बिना तो मेरा सब कुछ अंधकार है, आप अगर चले जाओगे तो मैं मर जाऊँगा, ये वो, मतलब देना तो गलत बात है, वो तो देते ही हो, फिर से बता भी देते हो, तो ये बहुत गलत बात है दोस्तों। इससे बहुत कुछ होता है। इससे क्या होता है ना, आप सोचते हो कि इससे कुछ नहीं होता है, बता देंगे तो क्या होगा, हम दोनों में प्यार बढ़ेगा, तो ऐसे प्यार नहीं बढ़ता है, ठीक है। अगर आप ऐसे बता देते हो आपका वैल्यू घटता है। आप जो सोचते हो एक्चुअल में साइकोलॉजी, ह्यूमन साइकोलॉजी जो होता है ना, वो ऐसा होता नहीं है। आप जैसा सोचोगे, आप तो सिंपल नॉर्मल लोगों की तरह ही सोचोगे ना। अगर मान लो सभी तो ऐसे ही करते हैं ना, और अगर सभी सही करते तो कि कभी किसी के लव रिलेशनशिप में प्रॉब्लम ही नहीं आता। तो इसीलिए आपको थोड़ा सा संभल संभल के ही चलना चाहिए। अगर आप किसी के साथ रिश्ता बना रहे हो, उसके साथ आप लॉन्ग टाइम तक रहना चाहते हो, तो आपको थोड़ा सा ह्यूमन साइकोलॉजी का नॉलेज होना ही चाहिए, नहीं तो आप रिश्तों को अच्छे से हैंडल नहीं कर सकते, ठीक है। तो आपको क्या करना चाहिए, एक तो पार्टनर को फर्स्ट प्रायोरिटी नहीं देना चाहिए। जितना भी आप उनको प्यार करते हो वो अपने दिल पे रखो। फर्स्ट प्रायोरिटी हमेशा अपने काम को दो। जो भी आपका काम है, जो भी आपका पैशन है, जो भी कुछ भी है, अपने काम को, अपने करियर को, अपने सक्सेस को फर्स्ट प्रायोरिटी दो, पार्टनर को सेकंड प्रायोरिटी दो। और अगर आप पा-, पार्टनर को फर्स्ट प्रायोरिटी देते ही हो, मतलब आप कर ही नहीं सकते कुछ पार्टनर के अलावा, आपके दिमाग में कुछ है ही नहीं, तो आप तो दोगे ही पार्टनर को फर्स्ट प्रायोरिटी, लेकिन उसको कभी बताओ मत अपने मुंह से, ठीक है। कम से कम इतना मानने की कोशिश करो, अगर दे भी रहे हो तो उसको बताओ मत खोल खोल के, ठीक है। तो ये गई आपकी चार नंबर पॉइंट। अब पाँच नंबर पॉइंट में आ जाता है जो कि लास्ट पॉइंट है। उससे पहले दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दो, आपकी लाइक से मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा फील होता है, ठीक है। तो चलो पाँच नंबर पॉइंट में आ जाते हैं। पाँच नंबर जो पॉइंट है ये है दोस्तों, अगर आप अपने पार्टनर को ये चीज़ बताते हो कि अगर आप मुझे छोड़ के चले जाते हो तो मैं मर जाऊंगा, मैं देवदास बन जाऊंगा, या फिर मैं मर जाऊंगी, मैं किसी से शादी नहीं करूंगी, तो ये आपकी बहुत बड़ी गलती होती है, ठीक है। इससे क्या करते हो आप, आप उनके मन से खोने का डर एकदम से ख़त्म कर दे दो। अगर आपके पार्टनर के मन में आपको खोने का डर ही ना हो, क्योंकि आप खुद बता रहे हो कि अगर पार्टनर आपको छोड़ के चले जाए तो आप मर जाओगे, तो इसका सीधा सिंपल सा मतलब है आप तो उनको कभी छोड़ ही नहीं सकते, है ना। तो इसका क्या मतलब है? इसका यही मतलब है आप उसके दिलो दिमाग से खोने का डर एकदम से मिटा रहे हो। अगर आप किसी के मन से भी खोने का डर मिटा दोगे तो वो आपको हल्के में लेना स्टार्ट कर देंगे, वो आपको वैल्यू कम देंगे, वो आपकी रेस्पेक्ट नहीं करेंगे, क्योंकि उनको लगेगा कि ये तो मेरे पास एकदम से परमानेंट है, ठीक है, ये कहाँ जाने वाला है, अगर मैं चला जाऊँ तो ये मर जाएगा, तो ये खुद कहाँ जाएगा, ठीक है, इसका तो कोई वजूद ही नहीं है मुझे छोड़ के। तो ये चीज़ से क्या होता है, वो आपको हल्के में लेना शुरू करते हैं, वो आपको ग्रांटेड लेना शुरू करते हैं। अब सबसे बड़ी मुश्किल क्या होता है पता है, ये जो सारे पॉइंट आप सुनते हो, सभी सुनते हो ना, सब सोचते हो ये मेरे साथ तो नहीं होता, किसी और के साथ होता है, सबको ऐसा ही लगता है। जैसे किसी की मौत देख के हमें क्या लगता है ये मर गया, हमें कभी नहीं लगता हम मरने वाले हैं, ठीक है, कभी नहीं लगता, किसी को नहीं लगता। लेकिन यही है, हमें हमेशा लगता है कि ये दूसरों के साथ ही होता है, हमारे साथ नहीं होता, क्योंकि हमारा रिश्ता तो बहुत अच्छा है। लेकिन दोस्तों सबका रिश्ता एक ही जैसा है, जैसे सबको मौत आने वाला है, आज नहीं तो कल हम सभी मर जाएंगे, है ना। तो उसी तरह से सबका रिश्ता समान ही है। आज अगर आप अच्छे relationship में हो तो अच्छी बात है, उसको अच्छे तरह से आप हैंडल करना सीखो। अगर आप अच्छे relationship में ये सारी गलती करोगे तो वो बुरे relationship में कन्वर्ट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगाएगा, ठीक है। तो इसीलिए आप वीडियो सब में शेयर कर दो, चाहे उसका relationship अच्छा हो या बुरा। साइकोलॉजी सीखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको सीखो, अप्लाई करो, अपने relationship को मजबूत करो, सही करो, ठीक है, और एक अच्छा लाइफ लीड करो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको ऐसे वीडियोस रेगुलरली चाहिए तो सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।